प्यारे दोस्तों नमस्कार, मेरे YouTube channel jobs with education video में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं अपने चैनल के माध्यम से जॉब और एजुकेशन से संबंधित नए नए जानकारी लेकर के आता रहता हूं। इसी कड़ी में आज मैं आप लोगों को एजुकेशन संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। आज की यह वीडियो बारहवीं पास, कॉलेज पास युवाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। यदि आप आगे की पढ़ाई अच्छे जगह से करना चाहते हैं तो यह वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं छत्तीसगढ़ के विभिन्न यूनिवर्सिटी कॉलेजों में एडमिशन कैसे ले, आवेदन के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, ये सभी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं शासकीय बिलासा कन्या स्नातकोत्तर ऑटोनॉमस महाविद्यालय बिलासपुर, आ, मतलब girls college Bilaspur, Pandit Ravishankar university, CG ITI admission, Chhattisgarh में जो ITI का एडमिशन होगा, बिलासपुर यूनिवर्सिटी का एडमिशन, दुर्ग यूनिवर्सिटी में यूजी और पीजी कॉलेज और स्नातक स्नातकोत्तर के लिए जो एडमिशन की प्रक्रिया है, और साथ ही साथ छात्रवृत्ति फार्म 2022-23 के लिए संपूर्ण जानकारी आपको देने वाला हूं। इन सभी की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले ताकि नए वीडियो का अपडेट आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की यह वीडियो। देखिए दोस्तों, पहले हम बात करते हैं जो है CG ITI online application form के बारे में। तो जनरल एंड ओबीसी के लिए पचास रुपये फ़ीस लगेगा और रिजर्व कैटेगरी के लिए चालीस रुपये फ़ीस लगेगा। जो है शासकीय ITI में ऑनलाइन प्रवेश हेतु कैलेंडर जारी कर दी गई है, आप देख पा रहे हैं। जैसा कि आवेदकों द्वारा छत्तीसगढ़ ऑनलाइन पोर्टल में इच्छित संस्थाओं या व्यवसायों को प्राथमिकता क्रम में जो है चयन कर सकते हैं। बाईस छः दो हज़ार बाईस से दो सात दो हज़ार बाईस तक ऑनलाइन आवेदन करने होंगे। उसके बाद प्रथम चयन सूची नौ सात दो हज़ार बाईस को जारी कर दी जाएगी, जिसके एडमिशन का डेट ग्यारह सात दो हज़ार बाईस से तेरह सात दो हज़ार बाईस तक रहेगी। फिर जो है जो एडमिशन लिए रहेंगे उसका डाटा जो है चौदह सात दो हज़ार बाईस को फिर से प्रकाशित कर दी जाएगी। उसके बाद द्वितीय चयन सूची अठारह सात दो हज़ार बाईस को जारी की जाएगी, जिसके एडमिशन लेने की प्रक्रिया उन्नीस सात दो हज़ार बाईस से इक्कीस सात दो हज़ार बाईस तक आ, की जाएगी। पुनः उसके बाद जो एडमिशन लिए रहेंगे उसका डाटा जो है बाईस सात दो हज़ार बाईस को अपलोड कर दी जाएगी। उसके बाद तृतीय चयन सूची जो है छब्बीस सात दो हज़ार बाईस को जारी कर दी जाएगी, जिसके एडमिशन लेने की प्रक्रिया सत्ताईस सात दो हज़ार बाईस से तीस सात दो हज़ार बाईस तक रहेगी। उसके बाद संस्था द्वारा तृतीय चयन सूची के प्रवेशित प्रशिक्षार्थियों का जो डाटा है वो अपलोड कर दी जाएगी इकतीस सात दो हज़ार बाईस तक। इस प्रकार से जो है कैलेंडर शासकीय ITI में ऑनलाइन प्रवेश हेतु कैलेंडर जारी जारी कर दी गई है। इसके लिए जो है प्रवेश के समय आपको लगाए जाने वाले प्रमाण पत्र की जानकारी इस प्रकार से दे दे रहा हूँ। उच्चतर माध्यमिक परीक्षा पुराना ग्यारहवीं बोर्ड हाई स्कूल दस प्लस दो के उत्तीर्ण परीक्षा की अंक सूची, उच्चतर माध्यमिक दस प्लस दो के अंतर्गत बारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण की अंक सूची, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग का प्रमाण पत्र छत्तीसगढ़ शासन द्वारा अधिकारी द्वारा जारी की गई स्थायी प्रमाण पत्र अनिवार्य होना चाहिए। उसके बाद निःशक्त जन, मूक बधिर सहित आयतकों की तत्संबंधी प्रमाण पत्र, यदि आप जो है दिव्यांग की श्रेणी में आते हैं उसके लिए प्रमाण पत्र संलग्न करने होंगे। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी उनके पुत्र पुत्री जो है उनके लिए जिलाध्यक्ष द्वारा प्रदाय किया हुआ प्रमाण पत्र होना चाहिए। और भूतपूर्व सैनिक अथवा उस पर आश्रित पुत्र पुत्री जो है उसके प्रकरण में जिला सैनिक बोर्ड द्वारा प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने होंगे। संचालनालय रोजगार एवं प्रशिक्षण के अधीनस्थ विभागीय अधिकारी या कर्मचारी के पुत्र पुत्री होने का आप यदि है तो आपको प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने होंगे। पंजीकृत अनाथ आश्रम का प्रमाण पत्र, ये सब अगर आपके लिए लागू होता है तो। उसके बाद न्यूनतम आयु संबंधी प्रमाण पत्र के लिए आपको दसवीं का अंकसूची लगाना होगा। आधार प्रमाण पत्र की छायाप्रति एवं गरीबी रेखा के अंतर्गत यदि आते हैं तो उसका राशन कार्ड की फोटो कापी। यदि अभ्यर्थी प्रदेश उपरांत छात्रवृत्ति प्राप्त करने के इच्छुक है तो अभिभावक पालक का आय प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने होंगे। इस प्रकार से संपूर्ण दस्तावेज आपको एडमिशन के समय देने होंगे। किसमें यह जो है cg ITI के लिए छत्तीसगढ़ शासकीय जो है ITI में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये संपूर्ण दस्तावेज आपके पास होने चाहिए। जो जो आपके लिए लागू होता है वो सब आपको देने होंगे। उसके बाद हम बात कर लेते हैं बिलासपुर यूनिवर्सिटी से संबंधित विभिन्न कॉलेजों में एडमिशन की प्रक्रिया के लिए जो है ऑनलाइन की प्रक्रिया चालू हो चुकी है। cg college admission जो फॉर्म, फॉर्म है सोलह छः दो हज़ार बाईस से चालू हो चुकी है और सोलह आठ दो हज़ार बाईस लगभग जो है सीबीएसई का रिजल्ट आने के एक सप्ताह बाद तक के जो है ये ऑनलाइन प्रक्रिया चलेगी। इसके लिए एडमिशन का फॉर्म या रजिस्ट्रेशन फॉर्म के लिए जो आवश्यक दस्तावेज है mobile number, Gmail, Aadhaar card, photo, हस्ताक्षर, व्हाट्सएप नंबर, टेंथ का मार्कशीट, ये सभी जानकारी आपको लगेंगे। कॉलेज में नए कक्षा में एडमिशन लेने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे तो दसवीं बारहवीं की अंक सूची की फोटोकॉपी, स्थानांतरण प्रमाण पत्र ओरिजिनल, जाति व निवास प्रमाण पत्र, आधार कार्ड की फोटोकॉपी, चरित्र प्रमाण पत्र ओरिजिनल, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, अन्य कक्षाओं के आवश्यक दस्तावेज। कॉलेज में परीक्षा फॉर्म जमा करने के लिए परीक्षा फॉर्म का हार्ड कॉपी, दसवीं और बारहवीं की अंक सूची, पिछले कक्षा का सभी अंक सूची, जाति प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, पिछले कक्षा का सभी अंक सूची, निवास प्रमाण पत्र, ये सभी आपको डॉक्यूमेंट लगेंगे। यदि आप फर्स्ट ईयर पास हो चुके हैं, यदि आप सेकंड ईयर पास हो चुके हैं तो आपको जो है प्रवेश प्रक्रिया एक जुलाई से लगभग चालू होने वाली है। तो कॉलेजों में एडमिशन कैसे होती है तो आप देख सकते हैं, इसके लिए जानकारी दी गई है। तो पहले आपको इसके लिए ऑनलाइन एडमिशन जो है ऑनलाइन करने होंगे। बिलासपुर यूनिवर्सिटी अटल बिहारी वाजपेयी के साइट में जा कर के आपको ऑनलाइन करनी होगी। उसके बाद मेरिट लिस्ट तैयार करके बहुत जल्द शो कर दी जाएगी। तो यदि आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो इस नंबर पर, यदि आप फॉर्म भरवाना चाहते हैं तो राम कंप्यूटर सेंटर का नंबर दी हुई है, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। इस नंबर पर जा कर के आप ऑनलाइन फॉर्म भरवा सकते हैं। इसका जो फीस लगेगा वो आपको पेड करना होगा। चाहे आप घर बैठे फॉर्म भरवा सकते हैं, आपको इसके लिए जो है ऑनलाइन पेमेंट करने होंगे।
उसके बाद मैं आगे आपको बता दे रहा हूँ जो है पंडित रविशंकर यूनिवर्सिटी प्रथम वर्ष के लिए प्रवेश किया P R S U online admission form. तो इसके लिए जो विश्वविद्यालय कौन सा है, पंडित रविशंकर यूनिवर्सिटी। प्रवेश परीक्षा का नाम जो है स्नातक या डिप्लोमा। शैक्षणिक वर्ष 2022-23 के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभिक तिथि 16 जून 2022, ऑनलाइन आवेदन की लास्ट तिथि 15/7/2022 है। नोटिफिकेशन प्रथम वर्ष प्रवेश के लिए ये जो विभागीय वेबसाइट है, इस विभागीय वेबसाइट पर जाकर के आप ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। आपको जो दस्तावेज क्या-क्या लगेंगे, तो परीक्षा फॉर्म का हार्ड कॉपी 10वीं 12वीं अन्य कक्षाओं के लिए है, और जो फर्स्ट ईयर में प्रवेश लेना चाहते हैं उसके लिए इस वेबसाइट से जा कर के आपको ऑनलाइन आवेदन करने होंगे। और अन्य कक्षाओं के लिए जो आवश्यक दस्तावेज है इस प्रकार से दी हुई है। इन सभी डॉक्यूमेंट को लेकर के आपको जो है कॉलेज में जाकर के एडमिशन ले लेनी है। उसके बाद देख पा रहे हैं दुर्ग यूनिवर्सिटी हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग के लिए तो प्रवेश प्रक्रिया जो है 16/6/2022 से प्रारंभ हो चुकी है और 16/8/2022 तक यह चलेगी। अन्य कक्षाओं के लिए 16/6/2022 से 15/7/2022 परीक्षा परिणाम घोषित होने के 10 दिवस के अंदर जो है आपको एडमिशन ले लेना है। यदि आप फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर पास हो चुके हैं तो आपको फाइनल में जाना है या सेकंड ईयर में जाना है तो परीक्षा परिणाम घोषित होने के 10 दिवस के अंदर तक आपको जो है एडमिशन ले लेना है या पंद्रह सात दो हज़ार बाईस, पंद्रह जुलाई दो हज़ार बाईस तक का एडमिशन ले लेना है। कुलपति की अनुमति से केवल सीट रिक्त होने पर प्रवेश की अंतिम तिथि छब्बीस आठ दो हज़ार बाईस तक रहेगी। Mobile number, Gmail, Aadhaar card, photo copy, हस्ताक्षर, व्हाट्सएप नंबर, टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट, ये सभी डॉक्यूमेंट बहुत ज़रूरी है। और अन्य कक्षाओं के लिए इस प्रकार से डॉक्यूमेंट दी हुई है। ज़्यादा जानकारी के लिए और आप राम कंप्यूटर सेंटर से संपर्क कर सकते हैं और अपना घर बैठे फॉर्म भरवाना चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करके अपना ऑनलाइन पेमेंट कर दीजिए और आपका फॉर्म भरा जाएगा। शासकीय बिलासा कन्या स्नातकोत्तर स्वशासी महाविद्यालय बिलासपुर, मतलब जो गर्ल्स कॉलेज बिलासपुर के लिए जो है ऑनलाइन की जो प्रक्रिया है, फॉर्म भरे पोर्टल जो खुलने की तारीख है सोलह छः दो हज़ार बाईस से प्रारंभ हो चुकी है और पोर्टल बंद होने की तारीख है तीस छः दो हज़ार बाईस। गर्ल्स कॉलेज बिलासपुर, इसके लिए जो है सोलह छः दो हज़ार बाईस से प्रारंभ हो चुकी है और तीस छः दो हज़ार बाईस को लास्ट डेट है। इसके लिए छत्तीसगढ़ में समस्त स्नातक प्रथम वर्ष पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु प्रवेश फॉर्म आमंत्रित किए जाते हैं। तो जो है छात्र विभिन्न पाठ्यक्रम में उपलब्ध सीट एवं फीस का अवलोकन कर प्रवेश फॉर्म भरे। Mobile number, Gmail, Aadhaar card, photo, हस्ताक्षर, व्हाट्सएप नंबर, टेंथ ट्वेल्थ, ये सभी डॉक्यूमेंट आपको लगेंगे। आवश्यक दस्तावेज कॉलेज में परीक्षा फॉर्म जमा करने के लिए ये सभी डॉक्यूमेंट आपको लगेंगे। परीक्षा फॉर्म भरे जा भरा जाने के बाद इन सभी दस्तावेज का छायाप्रति महाविद्यालय में जमा करना अनिवार्य है।
उसके बाद मैं आपको आगे बता दे रहा हूँ जो छात्रवृत्ति इस है छत्तीसगढ़ सात छात्रवृत्ति फॉर्म 2022-23 online scholarship application for SC ST student जो है studying in Chhattisgarh state year 2022-23 scholarship. यदि आप 2022-23 में पढ़ाई करना चाहते हैं तो इसके लिए जो ऑनलाइन आवेदन है छत्तीस छात्रवृत्ति की ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो चुकी है। दस छः दो हज़ार बाईस से प्रारंभ होकर के पंद्रह सात दो हज़ार बाईस तक चलेगी। नए महत्वपूर्ण दस्तावेज आपको क्या क्या लगेंगे तो इसके लिए आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, दसवीं बारहवीं लास्ट क्वालिफाइंग मार्कशीट, यदि जो लास्ट पास ईयर अभी जो हाल ही में पास हुए उसका मार्कशीट, पासबुक के photocopy, Aadhaar number, passport size photograph, शपथ पत्र कॉलेज के अनुसार, जीमेल, मोबाइल नंबर, कॉलेज का कोड, विषय कोड, फीस रसीद, कॉलेज का गैप सर्टिफिकेट, ये सभी डॉक्यूमेंट लगेंगे। पुराने छात्र या छात्र है उसके लिए जो है आईडी पासवर्ड लगेगा, आय प्रमाण पत्र, जाति, निवास, दसवीं बारहवीं लास्ट जो है marksheet, passbook, photocopy, Aadhaar card number, शपथ पत्र, जीमेल, मोबाइल, कॉलेज का कोड, विषय कोड, फीस रसीद, गैप सर्टिफिकेट, ये सभी डॉक्यूमेंट आपको जमा करने होंगे। मतलब जो छात्रवृत्ति फॉर्म भरेंगे उसके लिए ये आवश्यक दस्तावेज है। तो आप ज़्यादा जानकारी के लिए इस दिए गए नंबर पर और संपर्क कर सकते हैं। इसमें आपको आप घर बैठे फॉर्म अपना भरवा सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार के नए नए अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि इसी प्रकार के नए वीडियो का अपडेट आपको तुरंत मिल सके। Thank you for watching.